हाँ भाई दोस्तों, राधे राधे, सबको प्रणाम, सबको नमस्ते। और हालांकि ऐसे कोई वीडियो बनाने का मुझे शौक नहीं है, नहीं मैं इस प्रकार के कभी वीडियो बनाता हूं, पर पता नहीं आज संडे है तो वैसे मैं संडे को क्लास कभी लेता नहीं हूं, तो सोचा कि कम से कम पाँच मिनट बच्चों से ये चर्चा कर ली जाए। प्रत्येक बच्चा जो है अभी वर्तमान में इस दिक्कत में है कि क्या पढ़े, क्या छोड़ें, कैसे पढ़ें, कितना पढ़ें, सब कुछ उनके दिमाग में एक द्वंद्व चल रहा है और वो कुछ सही डिसीजन भी नहीं ले पा रहे हैं कि मुझे कहाँ पढ़ना है, ऑनलाइन पढ़ना है, ऑफलाइन पढ़ना है, कितनी किताबें पढ़नी है, नया पढ़ना है, पुराना, क्या पढ़े। और ये सही भी है कि जैसे जैसे एग्जाम नजदीक आता जाएगा वैसे वैसे आपकी ये दुविधाएं बढ़ती जाएगी। जो स्मार्ट बच्चे होंगे वो इन दुविधाओं को दूर कर लेंगे, जो बच्चे स्मार्ट नहीं होंगे, जो रणनीति को नहीं समझते होंगे, वह बच्चे क्या करेंगे, इसमें उलझते चले जाएंगे। अब आपको यहां से निकलना है या आपको यहां से उलझना है, ये आप पर तय करता है दोस्तों। मुझे एक बड़ा सा किस्सा आज मैं सुबह सुबह पढ़ रहा था तो मुझे याद आया और मुझे सुनाना चाहिए, हालांकि मैं कहानी वहानी कभी सुनाता नहीं हूं, लेकिन आज याद आ गया मुझे कि वो तो हिटलर की कहानी चल रही थी। तो हिटलर का एक सेनापति जो था, जिसको नाम कुछ उसका अंग्रेजी में था, मुझे भी नहीं पता, मैं भूल गया, उसने पूछा था उससे कि युद्ध कौन जीतता है, युद्ध में विजय कौन प्राप्त करता है। बहुत अच्छा प्रश्न किया था। तो उसने ऑप्शन रखे थे हिटलर के सामने, क्या युद्ध में वो जीतता है जिसका युद्धाभ्यास ज्यादा होता है, क्या युद्ध में वह जीतता है जिसके अंदर शौर्य या वीरताएं ज्यादा होती हैं, या युद्ध में वह जीतता है जिसका दिमाग बहुत तेज होता है, या युद्ध में वह जीतता है जो बाहुबल से बहुत मजबूत होता है। हिटलर ने सारी बातें सुनी और हिटलर थोड़ा सा मुस्कुराया और मुस्कुरा करके बोला, न तो युद्ध में वो जीत सकते हैं जिनका युद्धाभ्यास अधिक हो, नहीं युद्ध में वो जीत सकते हैं जिसका दिमाग ज्यादा हो, नहीं युद्ध में वो जीत सकते हैं जो शौर्य और वीरता को रखते हो, या नहीं युद्ध में वो जीत सकते जिनको जो बाहुबल से मजबूत हो। तो युद्ध में जीतते कौन? तो हिटलर ने कहा युद्ध में जीतते वो हैं जो समय के अनुसार तुरंत रणनीति को बदलने की क्षमता रखते हैं। ध्यान लगिएगा पंक्ति को, युद्ध में जीतते वो जो समय के अनुसार तुरंत अपनी रणनीति को बदलने की क्षमता रखते हैं। जिसको रणनीति बदलना आ गई वो युद्ध को जीत लेगा। और आपका जो समय चल रहा है ना अभी, वही चल रहा है कि कैसे रणनीति को बदला जाए। यदि आप आज भी वैसा ही पढ़ रहे हो जैसा आप पहले दिन पढ़ रहे थे, इस रीट की, इस थर्ड ग्रेड की तैयारी के जो पहले दिन आप जैसा पढ़ रहे थे, यदि आज भी आप वैसा का वैसा पढ़ रहे हो तो मैं आपको कहूंगा कि आप सबसे बड़ी गलती कर रहे हो। यदि मैं आपकी जगह पे हूं तो मैं ये नहीं करता।
बदलना पड़ेगा, क्योंकि पहले दिन हमारा बेस क्लियर नहीं था, आज हमें बहुत कुछ याद है। तो क्या आज भी हम पहले दिन की तरह ही पढ़ रहे हैं? वही 8 घंटे, वही 10 घंटे, वही किताबें, वही ऑनलाइन टीचर्स, कुछ भी नहीं बदला है हमने। गलती कर रहे हो दोस्तों। क्या करना चाहिए? ये 35 दिन जो आपके पास में है, ये 35 डेज जो आपके पास में है दोस्तों, ये 35 दिन आपको क्या देकर के जाएंगे, इस 35 दिन की आपकी क्या रणनीति होगी दोस्तों, इस 35 दिन में आपको कैसे तैयारी करनी है, ये मैं आपको बताना चाहता हूं दोस्तों। नंबर 1, सबसे पहला काम एक कीजिए कि थ्योरी को जो है दोस्तों बंद कर दीजिए। अब जो समय बचा है वो आपके थ्योरी पढ़ने का नहीं है। थ्योरी क्लासेस को अब क्या दे दीजिए, आप विराम दे दीजिए भाई, क्योंकि जो आपको जितनी थ्योरी पढ़नी थी पढ़ ली है, ये समय चल रहा है प्रैक्टिस का। तो सबसे पहले थ्योरी को बंद कीजिए। अब थ्योरी को बंद करने का मतलब यह नहीं है कि आपको थ्योरी नहीं पढ़नी, कैसे पढ़नी है वो मैं कह रहा हूं। अब आपको पहला काम करना है एमसीक्यू प्रैक्टिस, सबसे पहला काम करना है। मान लीजिए कि मैं मानता हूं कि आपके टोटल मिलाकर के 6 सब्जेक्ट है, इस 6 में से आपको 6 सब्जेक्ट है, 6 इंटू आपके ऊपर मैं सब्जेक्ट मान लेता हूं, 6 इंटू आपको कितने करने हैं दोस्तों, 50 करने हैं, आपके हो जाते हैं 300 प्रश्न पर डे के। यानी कि आपको प्रतिदिन एक सब्जेक्ट के 50 प्रश्न, यानी कि कम से कम 300 प्रश्नों की एमसीक्यू की प्रैक्टिस करनी है। अब आप एमसीक्यू की प्रैक्टिस कैसे करोगे, यह भी आपके पास में एक तरीका होना। एमसीक्यू कहां से पढ़ते हो ये कोई फर्क नहीं पड़ता, आप किसी की टेलीग्राम से लो, मार्केट से, किसी किताब से लो, पुराने पेपर से लो, कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन एमसीक्यू, अब एमसीक्यू कैसे पढ़ने वो भी मैं आपको बता देता हूं। एमसीक्यू के चारों ऑप्शन पूरे के पूरे आपको पता होने चाहिए, ऐसे एमसीक्यू पढ़ने। जैसे देखिएगा, मैं एक एग्जांपल से आपको बताता हूं। जैसे मैंने यहां पे यह लिखा है कि निम्नलिखित में से क्या उत्तम उपलब्धि परीक्षण की विशेषता नहीं है, एक अच्छे परीक्षण की क्या विशेषता नहीं होती, यह प्रश्न है आपके सामने, ये आप पढ़ रहे हो। विश्वसनीयता, वस्तुनिष्ठता, अस्पष्टता या वैधता। आपने आपने तुक्का लगा दिया कि यह कुछ नहीं होता, या आपको याद भी है तो आपने अस्पष्टता कर दिया और आप आगे वाले प्रश्न पर चले गए। नहीं, यहां पे रुकना है। विश्वसनीयता क्या होती है आपको पता होना चाहिए। विश्वसनीयता का मतलब यह होता है कि प्रश्नों की समा, उत्तर की, उत्तर के अंदर अंकों की समानता। वस्तुनिष्ठता क्या होती है, उत्तर की समानता। वैधता क्या होती है, जिस उद्देश्य का निर्माण किया गया हो उसी उद्देश्य का मूल्यांकन लेना। वस्तुनिष्ठ प्रश्न में विश्वसनीयता, वस्तुनिष्ठता, वैधता दोनों पाई जाती है। निबंधात्मक प्रश्नों में यह नहीं पाई जाती है। मूल्यांकन का अनिवार्य गुण वैधता होता है। सबसे ज्यादा जरूरी होना क्या है आपका, वैधता का होना जरूरी है। सब पता होना चाहिए। वैधता की कमी से जो है लोगों के अंदर अस्थिर त्रुटि हो जाती है। वस्तुनिष्ठता की कमी से त्रुटि कौन सी होती है, विश्वसनीयता की कमी से त्रुटि कौन सी होती है, यानी कि हर एंगल से आपको सब कुछ पता होना चाहिए भाई, है ना, कि व्यक्तिगत त्रुटि कब होती है, सचर त्रुटि कब हो रही है, स्थिर त्रुटि कब हो रही है, चारों ऑप्शन का सब कुछ आपको पता हो। ऐसे आपको 300 प्रश्न रोज के पढ़ने।
क्योंकि इससे क्या होगा कि मान लीजिए कि आप यहां पे वस्तुनिष्ठता को नहीं जानते, अब आपको किताब में जाकर के केवल किसको पढ़ना है, इस वस्तुनिष्ठता को पढ़ना है और वापस एमसीक्यू पे आ जाना है। अब थ्योरी आपको ऐसे पढ़नी है, वैसे नहीं पढ़नी है कि पूरी किताब को लेकर के बैठोगे और आप थ्योरी कर लोगे। ये काम कर लेना सबसे पहले। अगर आपको वास्तविकता में आप एक सही रणनीति के अकॉर्डिंग चलते हो तो मैं केवल ये वीडियो व्यूज के लिए नहीं बना रहा हूं कि लास्ट टाइम पे अपन स्ट्रेटजी का वीडियो डालेंगे तो आ जाएगा। मैं कभी ऐसे वीडियो डालते ही नहीं हूं। आपको पता है कि मेरे जितने भी वीडियो आते हैं वो केवल क्लासों के आते हैं, बाकी कुछ नहीं आते। उससे भी मैं कभी व्यूज चेक नहीं करता हूं। तो आप लोगों का स्नेह, आप लोगों का प्यार मुझे पता है, और संडे के दिन मेरी क्लासें ऑफ रहती है, इसलिए मैं आपको ये पांच मिनट दे रहा हूं, बाकी ये भी मैं आपसे नहीं लेता। अब यहां पे एक ध्यान रखना है दोस्तों, एक काम इसके साथ में और ऐड कर लो। क्या ऐड करोगे आपको? पेपर प्रैक्टिस। अब आप कहोगे सर ये पेपर प्रैक्टिस क्या चीज है दोस्तों? पेपर प्रैक्टिस का मतलब हो गया कि मार्केट के अंदर ऐसी कई किताबें आ चुकी हैं जिसके अंदर आपके एग्जाम पैटर्न के पेपर बने हुए हैं, यानी कि 150 प्रश्न जो आपके पेपर में आएंगे वैसे के वैसे 150 प्रश्न के आपके मार्केट के अंदर क्या बने हुए हैं दोस्तों, आपके प्रैक्टिस सेट मिल जाएंगे। वो प्रैक्टिस सेट आपको खरीद के लाने और डेली का एक पेपर आपको ओएमआर सीट पर करना है। कहीं आपको प्रश्न देने के लिए जाने की जरूरत नहीं है, कहीं टेस्ट देने नहीं जाना है आपको, कोई ऑनलाइन टेस्ट नहीं देना है, क्योंकि परीक्षा आपके ऑफलाइन है, ऑनलाइन नहीं है। ऑनलाइन टेस्ट से बच जाए, अभी से ऑनलाइन टेस्टों से थोड़े दूर हो जाए, कुछ नहीं है ऑनलाइन टेस्ट से। आपको ओएमआर भी मार्केट में मिलेगी, प्रैक्टिस सेट भी मार्केट में मिलेंगे। एक ओएमआर लाना, उसकी फोटोकॉपी करवा के रख लेना, या जो भी आपके पास में वो चीज किताब भी आती है ओएमआर की, वो ले आना। फिर ले आना प्रैक्टिस सेट। इधर डेढ़ सौ प्रश्न निकाले, उधर घड़ी लगा करके टाइम सेट करो कि एग्जाम में जितना टाइम अपन को मिलता है मुझे यहां पे भी उतना ही टाइम देना है, उससे ज्यादा टाइम नहीं। वो टाइम लिया आपने, उसी के अकॉर्डिंग जैसे पूरा का पूरा एग्जाम चल रहा हो वैसा का वैसा आपको एग्जाम देना है। कोई चीटिंग नहीं कि ये नहीं आ रहा है तो मैं देख लूं, कोई चीटिंग नहीं, ईमानदारी से देना है। टाइम खत्म, पहले आंसर चेक करने, कितने गलत किए कितने सही किए, वन फोर माइनस मार्किंग करना है। फिर आपको देखना है कि कितना आपका स्कोर बैठा है। इससे आपको आपकी रियल वैल्यू पता चलेगी। आप अपना अंतःदर्शन से अपना आत्मनिरीक्षण करोगे। जब आप स्वयं का निरीक्षण करोगे तब आपको पता चलेगी कि मेरा स्तर क्या है। दूसरे निरीक्षण करते तो कभी आपका स्तर का पता नहीं चलेगा दोस्तों, ये ध्यान रखिएगा। मान लीजिए कि पहली बार में आपके 110 नंबर आ रहे हैं, तो अगली बार में आपके 115 आने चाहिए, उसके अगली बार में 116 आने चाहिए, नंबर बढ़ने चाहिए दोस्तों। यदि 35 प्रश्नों की, अब 35 दिन ही बच्चे तो यही कर पाओगे, 35 प्रश्नों की प्रैक्टिस भी यदि आप पेपर की प्रैक्टिस भी कर लेते हो ना दोस्तों, मैं आपको कह रहा हूं इस 35 प्रैक्टिस सेट में से 35 प्रश्न आपको एग्जाम में मिल जाएंगे। कितने मिल जाएंगे? 35 प्रैक्टिस सेट में से 35 प्रश्न तो आपको एग्जाम में मिल जाएंगे, वे ना। और उसके बाद में आपको ओएमआर कैसे भरी जाती है, टाइम मैनेजमेंट कैसा किस तरीके से करना है, कौन सा वाला भाग पहले करना है, कौन सा वाला भाग बाद में करना है, ओएमआर में कितनी त्रुटि होती है, सब कुछ आपके दूर हो जाएगी। एग्जाम में जो ये एक दो नंबर की गलती करके आते हैं ना, अपन पेपर देख के आते हैं, फिर घर आके कहते हैं इसका उत्तर तो मुझे आ रहा था यार, मैंने वहां पे तो बी राइट किया था ना, ओएमआर में सी भर दिया। ये गलतियां खत्म हो जाएगी। बेनिफिट ही बेनिफिट है इसके।
ये दो काम ही करने हैं। कैसे? एमसीक्यू 300 करने, इनके माध्यम से ही कोई ऑप्शन आपको नहीं पता है तो थ्योरी पढ़नी है और डेली का एक पेपर करना है, ये तो आपकी रहेगी रणनीति। दूसरा, तीसरा काम आपको क्या करना है, प्रत्येक बच्चे ने अपने अपने नोट्स बना रखे होंगे। प्रत्येक बच्चे ने अपने अपने क्या बना रखे होंगे दोस्तों, नोट्स बना रखे होंगे, अपने पर्सनल नोट्स। आपको कुछ नहीं करना है, इस 35 दिन में इस नोट्स को 3 बार पढ़ना है। इन 35 दिनों के अंदर आपके अपने नोट्स, किताब नोट, प्रश्नों को, नोट्स को कितनी बार पढ़ना है आपको, 3 बार पढ़ना है। मैं आपको केवल, अगर आप मुझे अगर शिक्षक मानते हो, अपना बड़ा भाई मानते हो, कुछ भी आप मुझे जो भी मानते हो, मैं आपको केवल 3 एडवाइस है, ये रामबाण है। तीन, हर सब्जेक्ट के 50 एमसीक्यू करो डेली, एक पेपर डेली सॉल्यूशन। सुबह उठते ही पहले पेपर काम करो, सुबह उठते ही 6 से 9 के बीच में पेपर करना और उसकी आंसर की निकालनी और अपनी रैंक निकालनी। फिर चेक करना कि जो प्रश्न आपने गलत किया है उसका सही उत्तर क्या है, यह भी आपको पता लगाना है कि उसका सही उत्तर क्या होगा, हमने कहां गलती की है, उस वाले भाग को आपको वापस पढ़ना है, ऐसे 150 करना है। तो ये ये काम ये करना। फिर आपको 50-50 प्रश्नों के प्रैक्टिस क्या करने, सेट करने, सब चाहे जीके हो चाहे कुछ भी हो। फिर आपको क्या करना है, 35 दिन में 3 बार आपको अपने नोट्स पढ़ने हैं। आप कितनी गति से पढ़ते हो ये आप जानो। यदि ये रणनीति आप फॉलो करते हो तो मुझे लगता है कि 35 दिन में इससे बेहतर और कुछ नहीं है। हम लोग क्या कर रहे हैं दोस्तों, अभी हर टीचर को पकड़ रखा है, दिन में 4 टीचर आपने शिक्षण विधियों के पकड़ रखे, 50 क्लास, 50 प्रश्न यहां देख रहे हो, 20 प्रश्न वहां देख रहे हो, 30 प्रश्न। मत गुमराह हो, गुमराह मत हो, लास्ट टाइम चल रहा है, बचो इस चीज से। ऑनलाइन क्लास पे भी तब जाओ जब आपको वास्तविक रिक्वायर लग रही है, ऑफलाइन पढ़ने का समय है दोस्तों, घर बैठ करके पढ़ने का समय है। मुझे स्वार्थ नहीं है, मैं आपको नहीं कहूंगा कि मेरे यहां आकर के आप 50 प्रश्न देखो, मेरे तो टेलीग्राम से pdf ले लो, मैं 50 प्रश्न डाल रहा हूं आंसर के साथ में, वो भी काम आ जाएगी। नहीं समझ में आ रहा है तो फिर वीडियो में आकर के देख लेना, क्यों देखना पूरा वीडियो, कोई फर्क नहीं पड़ रहा है मुझे, किसी से कोई लेना देना भी नहीं है। तो अपना स्वार्थ साधो, शिक्षकों का स्वार्थ मत साधो। आपको जीवन में ध्यान रखना है कि आपका सिलेक्शन आपके अलावा कोई नहीं करा सकता है, आपको अपनी रणनीति बनानी पड़ेगी। मेरा ये परामर्श है, आपका मानना न मानना ये अलग बात है, ऐसे परामर्श सारे शिक्षक देखते हैं, तो जो परामर्श आपको सही लगे वो लोगों, क्योंकि मैं अपने परामर्श में एक चीज और मानता हूं कि इसमें मेरा व्यक्तिगत स्वार्थ कुछ भी नहीं है। एक मैं शायद पहला ऐसा टीचर हूंगा जो ऑनलाइन पढ़ाते हुए भी मैं बच्चों को कहता हूं कि ऑनलाइन मत आया करो। बाकी कोई टीचर ऑनलाइन पढ़ाता है लेकिन यह कभी नहीं कहेगा कि ऑनलाइन मत आओ, आओ मेरे देखो, मैं तो कह रहा हूं मेरे मत देखो, मेरे तो टेलीग्राम से pdf लो, टेलीग्राम ज्वाइन करो, वहां से pdf उठाओ, कोई प्रश्न अगर आपको दिक्कत आती है तो फिर क्लास में आकर के देखो। मैं खुद लाइव नहीं आ रहा हूं, आपके प्रीमियर क्लासेस डाल रहा हूं, क्योंकि मैं बच्चे का टाइम वेस्ट ही नहीं करना चाहता। इसीलिए आपको अब जो है दोस्तों सटीक रणनीति की आपको जरूरत है। तो 3 आइडियाज मैंने आपको दिए हैं, यदि आप इसको फॉलो करते हो तो 100% आपको कहीं ना कहीं सफलता मिलेगी। और मैं दावा कर रहा हूं दोस्तों, ये चीजें आपको बहुत बेनिफिट, प्रश्नों से टकराओगे कि मनोविज्ञान ये कहती है कि जिस विषय वस्तु को आप 2 से 3 बार दिमाग से देख लेते हो उसका संप्रत्यय आपके दिमाग में बन जाता है। यदि 50 प्रश्न आप रोज के पढ़ोगे तो एक प्रश्न 2 से 3 बार तक आपके एग्जाम तक आपकी आंखों के सामने टकराएगा और वही प्रश्न जब आपको परीक्षा में हूबहू देखेगा तो आपको बिना सोचे सीधा आपका हाथ उस ऑप्शन पे जाएगा और उस ऑप्शन को क्या कर देगा, सही कर देगा। इसीलिए अब टाइम एमसीक्यू पढ़ने का है, इसके ऊपर जोर दें, चाहे वो लेवल 1 वाले हैं चाहे वो लेवल 2 वाले हैं। इसी तरह अपनी तैयारी को मजबूत करते रहें। इसके अलावा मैं आपको और कुछ नहीं कहना चाहता। मेरी शुभकामनाएं आपके साथ में। कल अपनी क्लासें फिर से जो है दोस्तों रेगुलर हो जाएगी, कंटिन्यू हो जाएगी, आप उन क्लासों को दे सकते हो। संडे के दिन मैं क्लास नहीं लेता, ये मेरा शुरू से ही रूल्स रहा है, तो आज क्लास नहीं होगी। कल से आपको मंडे से वापस सारी क्लासें कंटिन्यू मिल जाएगी। तब तक के लिए धन्यवाद, शुभ रात्रि, wish you all the best. पढ़ते रहे, आनंद करें, मस्ती के साथ, कोई टेंशन ना लगे, घबराए नहीं, घूमे फिरे, गाने वाने सुने, मस्त रहे। थोड़ा ये टाइम निकाला करो, मॉर्निंग में उठ करके 1-2 किलोमीटर घुमा उमा करो, है ना, हल्के फुल्के गाने वाने सुना गया करो, थोड़ा मस्ती में रहा करो, थोड़ा अपने अपने आप को एक्टिव रखा करो। जो चीज़ आपको अच्छी लगती है घंटे दो घंटे वो कर लिया करो, तब तो मूड फ्रेश रहेगा। दिन भर पढ़ने पढ़ने में डिप्रेशन बढ़ता जाएगा आपको। थोड़ा देर इस चीज़ को लेकर के साइड में लेकर कुछ अलग कर लेते हैं, है ना, किसी पानी वानी की जगह पे गए, आराम से बैठ गए, मस्ती वस्ती की, बहुत आनंद आएगा इस चीज़ से आपको लेकर के। ये छोटी छोटी चीज़ें आप अपने घर पर कर सकते हो, आपको रिलीफ जो है मिलेगा दोस्तों। तो मेरी शुभकामनाएं आपके साथ में है, आप आनंद के साथ तैयारी करते रहे, मस्ती के साथ तैयारी करते रहे, 100% आपका सिलेक्शन होगा। कल फिर मिलेंगे नई क्लास के साथ में, तब तक के लिए राधे राधे, जय हिंद, गुड बाय।